हाय फ्रेंड्स, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। shiba etf से लेकर बड़ी बड़ी ब्रेकिंग न्यूज इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और सबसे कमाल की जो कम्युनिटी के बीच में हलचल और सबसे ज़्यादा बात चर्चा जिसकी चल रही है वो है Shiba Inu के ETF को लेकर। जिस टाइप से यार बिटकॉइन का स्पॉट ETF आया है उसके बाद से ही चर्चा शुरू हो गई थी कि क्या यार भविष्य में शिबा का भी ETF आ सकता है। यहाँ पर कई संभावनाएं थी, लेकिन बल अब जाके मिला है और ट्रेंडिंग न्यूज अब जाके निकली है कि एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आई है जिसमें बताया गया है कि Shiba Inu ETF के ऊपर यार यहाँ पर चर्चा चली हुई है और टीम भी चाहती है कि Shiba Inu की शायद स्पॉट ETF आ जाए। यहाँ पर हालांकि ऑफिशियली कोई इस खबर नहीं है, लेकिन जहाँ तक सूत्रों से खबर आई है तो सभी चीज़ों को कवर करेंगे। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट के ऊपर बात करेंगे, तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लो ऐसी ही न्यूज़ पाने के लिए। Shiba Inu से रिलेटेड दो वीडियो पर डे मिलते हैं जो आपको मिस नहीं करना चाहिए, जो रेगुलर बेस पर आपको प्रॉफिट देते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले इस न्यूज़ का आप देखिए, लेटेस्ट मैगजीन की तरफ से यहाँ पर बताया गया है कि Shiba Inu का स्पॉट ETF यहाँ पर आ सकता है। जैसा कि शिबा मैगजीन के जो अभी दसवां एडिशन जो आया है उसमें यार बेसिकली बताया गया है कि Shiba Inu इकोसिस्टम तंत्र में एक्सचेंज ट्रेडेड फंड यानी कि ETF की संभावित शुरुआत के बारे में चर्चा हुई है। बेसिकली यहाँ पर <clears throat> बहुत सारे संस्करण शिबा मैगजीन के आते रहते हैं। ये दसवां एडिशन है जिसमें ये इस बात पर बल दिया गया है और ये मैगजीन ऑब्वियसली यार शिबा टीम की तरफ से ही जारी होती है, तो इसमें इनकी तरफ से यहाँ पर कहीं ना कहीं संभावित चर्चा के ऊपर यहाँ पर बल दिया गया है। स्पॉट बिटकॉइन ETF उत्पादों को हाल ही में मंजूरी मिली है, जिससे कि यार बिटकॉइन शिबा की सॉरी बिटकॉइन की जो प्राइस है उसको एक बड़ा बल मिल सकता है। हालांकि अभी कोई खास ग्रोथ नहीं मिली, लेकिन कहा जा रहा है स्पॉट ETF के बाद यूएस जो भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट्स करते हैं वो लोग बिटकॉइन में ETF के माध्यम से इन्वेस्ट कर पाएंगे, जिससे कि बिटकॉइन में पैसा आएगा और काफ़ी अच्छी ग्रोथ मिलेगी। तो ऐसा ही यार शिबा के ऊपर भी चर्चा चल रही है। हालांकि ETF का जो है यार कोई आज का नहीं है, कई घटनाएं ETF को लेकर हुई है क्रिप्टो मार्केट में। 2013 में ही एक जो स्पॉट BTC ETF launch करने का प्रयास पहली बार किया गया था, जो कि ICE की तरफ SEC की तरफ से अमेरिकन जो US security and exchange commission है उनकी तरफ से डिसअप्रूवल हो गया था, लेकिन उसके बाद से ही चर्चा चली थी। हाल ही में आपने देखा था XRP और दूसरी क्रिप्टो करेंसी भी अपना खुद का ETF लाइक ethereum हो गया, XRP हो गया, ये भी ETF के लिए कहीं ना कहीं फाइलिंग कर चुकी है या करने वाली है, ऐसी कुछ खबरें आई थी। तो ऐसे में ही यार यहाँ पर स्पॉट BTC ETF को मंजूरी मिल गई 11 कंपनियों को। तो ऐसे में यहाँ पर Shiba Inu के ऊपर भी यहाँ पर ETF की खबरें जो है मार्केट में चल रही है।
हालांकि भविष्य में शिब ETF की संभावनाएं कितनी है इसके ऊपर डायरेक्ट मैं बात करता हूं। तो जहां तक अभी तक जितनी न्यूज आई है उस हिसाब से शिब ETF के लिए लगातार कम्युनिटी वकालत कर रही है और उत्पाद जिस टाइप से अभी हाल ही में लॉन्च हुए है शिबा की तरफ से, जो कि काफ़ी बल दे देता है, क्योंकि यार टीम रेगुलर बेस पर कुछ नई चीज़ लाने के लिए तैयारी कर रही है, क्योंकि शिबा मीम टोकन की कैटेगरी से बाहर आ गया है और अब वो चाहते हैं कि यार यहाँ पर कुछ नई चीज़ लाए। जैसे कि अगर आप भविष्य के प्रोडक्ट अगर आप देखें तो मेटा है और प्ले टू अर्न है, इसके अलावा शिबा स्वैप 2.0 है, इसके अलावा शिबा शिबेरियम है। तो ऐसे कई वस्तुएं, कई प्रोजेक्ट यहाँ पर शिबा टीम लाई है। तो ऐसे में SEC के द्वारा जो शिबा का अप्रूवल है ETF को लेकर, उसके ऊपर भी यहाँ पर बातें हो सकती है, चर्चा शुरू हो चुकी है। और बिटकॉइन के के देखते हुए यहाँ पर भविष्य में shiba etf की शुरुआत भी कहीं ना कहीं हो सकती है और ऐसे में एक नया रास्ता यहाँ से खुल सकता है। और अगर ऐसा है तो, तो ऑब्वियसली शिबा में एक अच्छा पैसा डायरेक्ट ETF के माध्यम से आएगा, तो इसके बढ़ने के भी आसार काफ़ी बन रहे हैं और ऐसे में ये अच्छे संकेत है कि ऐसा कुछ हो। इन सबके बीच में यार कई न्यूज़ आपको मार्केट में आ रही है, जिसमें एक बड़ी न्यूज़ यहाँ पर निकल कर आई थी, जिसमें ट्रॉन फाउंडर जस्टिस सन के द्वारा billions of Shiba token Binance से स्टोर करके रखे गए हैं, जो बड़ी खबर की तरफ इशारा करते हैं। देखिए मार्केट में कई चीज़ें, घटनाएं हो रही है और एक बड़ी शुरुआत, एक बड़ी हलचल यहाँ से पैदा होती है। अगर आप रेगुलर बेस पर शिबा में अपडेट रहते हैं ना, तो आपको मालूम पड़ जाता है शिबा की प्राइस अब गिरने वाली है या अब बढ़ने वाली है। अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो देखिए मार्केट कितना नीचे चले गया था, उसके बाद मार्केट ने रिकवरी करी, ठीक है, और यहाँ से फिर मार्केट नीचे गया, क्योंकि यहाँ पर एक ट्रेड लाइन बनी थी, ट्रेड लाइन को उसने जैसे छुआ उसके बाद मार्केट नीचे चले गया। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए, तभी जाके आप प्रॉफिट ले सकते हैं। देखिए ट्रेड लाइन बनी, यहाँ तक गई और मार्केट नीचे की तरफ मूव कर गया है। तो ये सब चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और इन सब के बीच एक बड़ी खबर निकल कर आई है, जहां पर बर्न रेट स्पाइक रॉकेट की तरह 2900% की ग्रोथ के साथ बढ़ गया है। अब ये बर्निंग ऐसे समय हो रही है जो रेगुलर बेस पर हो रही है, यानी कि आपको पता भी नहीं चल रहा है, डेली बेस पर अच्छी खासी बर्निंग यहाँ पर की जा रही है और कैलकुलेटिंग सप्लाई को काफ़ी हद तक कम करने का रेगुलर बेस पर टीम के द्वारा प्रयास हो रहा है। तो ये भी अच्छी खबर है कि जो भविष्य में यार स्पॉट ETF और शिबा के और इसके अलावा यहाँ पर <clears throat> बर्निंग को लेकर जो ऐसी घटनाएं आती रहेगी तो अच्छे संकेत यहाँ से निकल निकल रहे हैं। दूसरी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि क्लोज क्लीनिंग वन जीरो डिसमेट्रिक सूट पंद्रह परसेंट, यानी कि बोला गया है कि जल्द ही इस घटना को अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया है कि 15 परसेंट अचानक से मैट्रिक्स बढ़ा है और इसके बाद बताया गया है कि शिबा अपनी वापस एक जीरो किल करने की दिशा में आगे बढ़ चुका है। और इसमें बोला गया है कि ऐसे तीन हज़ार तीन सौ चालीस अकाउंट्स है डी ए ए जिनकी पंद्रह परसेंट मैट्रिक्स यहाँ पर इंक्रीज़ हुई है, जो अच्छे संकेत है, जिससे कि यार जीरो किल होने के काफ़ी आसार यहाँ से बन रहे हैं। और अगर ऐसा होता है ना तो एक बड़ी मूवमेंट इस शिबा में मिल सकती है, क्योंकि जीरो किल होगी उसके बाद एक अच्छी ग्रोथ आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर कई ऐसे लोग हैं जो रेगुलर बेस पर यहाँ पर अपनी होल्डिंग लेके बैठे हैं, जो अच्छे संकेत दे रही है, क्योंकि व्हील्स रेगुलर बेस पर यहाँ पर एक्टिव है, जो बड़े संकेत की ओर इशारा कर रही है, यानी कि कुछ तो चल रहा है अंदर ही अंदर और कुछ बड़ा हो सकता है। बेसिकली अगर सब कुछ ठीक रहता है तो बड़ी ग्रोथ यहाँ पर दे सकती है Shiba Inu, और बिटकॉइन ETF को लेकर भी चीज़ें अपने आप में बढ़ेगी यहाँ से। और शिबा के ETF को लेकर यार यही चर्चा है, भविष्य में अगर कुछ और संकेत आएंगे तो आपको मैं बता ही दूंगा। तब तक के लिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। Good bye.